मतदान किसी दल के लिए नहीं, बलकि पुरा देश, देश का हर्मत दाता, इस बार मतदान दल के लिए नहीं, देश के लिए कल रहा है। जनता सिर्फ सरकार बनाने के लिए नहीं, बलकि देश बनाने के लिए, देश का भविष्य बनाने के लिए, 21 सदी का नया भारत बना के लिए, जनता जनारदन खुद मैदान में है। भाईयों बहनों, मैंने सालों तक पार्टी का काम किया है, मैं कभी मद्दप्रदेश का भी प्रभारी रहा हूँ, यहां की हर जिले को छान मारा है, जब गुजरात में चुनाव होता था, तो मुझे धार, खरगाउं, जाबवा, सब लोग मदद के देते थे, जब यहां च करीचा आप लोगों से बहुत पुराना है, मेरी और आपकी भाषा भी एक है, हम एक जैसा ही बोलते हैं, हम इतनी बड़ी पार्टी है, कुशाबाव ठाकरी जैसे महापुरुसों के तपस्या से बनी हुई पार्टी है, लेकिन मैं बताओं, कोई बुरा मत मानना भई, चु संगढ़न का काम करता था तब भी, हमने पार्टी को इतनी बड़ाई बनी बनाई तो भी, इतने चुनाव के कालखंडों के बाद, सातवा चरन चलता हो, आखरी दीन हो, आखरी सभा हो, किसी संगढ़न की ताकत नहीं है, इतनी बड़ी सभा करने की, impossible, मैं तो सर जुका कर क संगढ़न का काम करता तो नहीं कर पाता, ये पार्टी का ये पार्टी का दबदबा नहीं है, ये आपके दिलों की आवाज है भाईयों, दिल्ली में लोग चर्चा करते हैं, चुनाव उप चुका है, ठक गए है, लंबा हो गया है, ये जो ठके हुए लोग होना, ये मेरे आदिवास्यों के बीच आके बैठो, नई उर्जा मिल जाएगी, ये पॉलिटिकल पंडित, जड़ा समझो, डेश का मिज़ात क्या है, अद्वूत, सोचो सलाम आपको, आपने 2019 के चुनाओं में, एक नया रंग भर दिया भाईयों, और मेरे आदिवास्यों ने भर दिया, मैं जितना आपका धन्यवाद करो, कम है, भाईयों बहनों, 21 वी सदी के भारत के, नए भारत के, इनी निर्माताओं के उत्साह का परणाम है, कि आज, देश, कश्मीर से कन्या कुमारी, कच्छ से कामरूप, पुरा देश कह रहा है, अपकी बार, अपकी बार, और 3-4 दिन से तो मैं सुन रहा हूं, अपकी बार 300 पार, अपकी बार, अपकी बार, फिर एक बार, फिर एक बार, अजया हुआ झाल